Hello guys, over the years मैंने एक बात एक्सपीरियंस की है कि सच बहुत कम लोग बोलते हैं, क्योंकि अगर हर कोई सच बताने लगेगा तो इनका धंधा कैसे चलेगा। और हमको यकीन भी उन्हीं पर होता है, क्योंकि झूठ को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, इस तरह से परोसा जाता है कि वो सच की तरह लगता है। एविएशन एक ऐसी इंडस्ट्री है जो बहुत ज़्यादा ग्लैमरस लगती है। ऐसा लगता है कि वाओ एरोप्लेन। सीरियसली मैं आपको आज इससे रिलेटेड, इससे जुड़ी हुई सारी चीज़ें बताऊंगा शुरू से आखिरी तक। अगर आप भी, आपका भी सपना है एयरपोर्ट पे जॉब करने का, अगर आप भी किसी एयरलाइन के लिए वर्क करना चाहते हैं, भले ही कैबिन क्रू हो, भले ही ग्राउंड स्टाफ हो, पायलट हो, कोई भी जॉब हो, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और अगर पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आगे भी मैं आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेशन देता रहूं। ओके, ऑल राइट एवरीवन, तो हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। अभी आप इस साइड देखना, ठीक है, स्क्रीन पर। ओके, तो ये वीडियो मैंने रिसर्च करके, हार्डवर्क करके बनाई है। सबसे पहले बात आती है कि आपको जो सही इन्फॉर्मेशन है वो कहाँ से मिलेगी, वैकेंसीज़ का पता कैसे चलेगा। सबसे पहली गुमराह करने वाली बात तो यही होती है कि हमको असली वैकेंसी का पता ही नहीं चल पाता और हमको कोई और लोग फ्रॉड कर देता है हमारे साथ, कोई और उल्लू बना देता है, पैसे ले लेता है। सबसे पहली बात है, इस जॉब के लिए ग्राउंड स्टाफ और कैबिन क्रू के लिए किसी भी सर्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं तब आपको एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की ज़रूरत होती है। ग्राउंड स्टाफ के लिए जनरली ग्रेजुएशन चाहिए और कैबिन क्रू के लिए ट्वेल्थ चाहिए, दैट्स इट. तो मैं कुछ एयरलाइंस की इंफॉर्मेशन लेकर आया हूँ, आप कैसे सर्च कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इंडिगो के बारे में। तो इंडिगो में जैसे ही आप गूगल पर लिखेंगे करियर एट इंडिगो, आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो आप यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑल जॉब पर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद आप स्क्रॉल कीजिएगा, व्यू ऑल जॉब्स पर क्लिक करके उसके बाद आप देखेंगे एक न्यू लिंक ओपन होगी। तो न्यू लिंक जब ओपन होगी तब आप नीचे सी ऑल जॉब्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं डिफरेंट काइंड ऑफ जॉब। अगर आपको कैबिन क्रू के लिए अप्लाई करना है कैबिन क्रू के लिए कर सकते हैं। अगर आपको किसी और चीज़ के लिए अप्लाई करना है तो आप उस पर क्लिक कीजिएगा। फिर आप, आपके पास सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहीं पे होता है। ये देखिए सब कुछ आपको मिल जाएगा।
उसके आधार पर आप लॉगिन टू अप्लाई कर सकते हैं। वेरी सिंपल, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, बहुत इजी होता है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा Air India. Air India के बारे में, क्योंकि Air India की अभी बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं। तो अभी तो कोई वैकेंसीज दिखी नहीं मुझे Air India की, फिर लेकिन फ्यूचर में काफ़ी सारी वैकेंसीज आएंगी Air India की। Air India में अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली लिखना है Air India career. Same चीज़, आप जैसे Air India career लिखेंगे, Air India का आपके पास पेज ओपन हो जाएगा और जैसे आप क्लिक करेंगे, ग्राउंड स्टाफ के लिए अप्लाई करना है, ग्राउंड स्टाफ पे क्लिक करें। अगर कैबिन क्रू के लिए अप्लाई करना है तो कैबिन क्रू के लिए क्लिक करेंगे। इसमें भी सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है, इसमें भी आपको वो सब कुछ बता देगा, पेज डायरेक्ट कर देगा कैसे आपको अप्लाई करना है। और अप्लाई now पे क्लिक करके अब यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे नया पेज ओपन होगा। नया पेज ओपन होने के बाद क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कर दीजिएगा, that's it. इसके बाद Spice Jet में मैं Spice Jet की कभी भी ना आ, सिर्फ ग्राउंड स्टाफ की बताता हूँ, कैबिन क्रू की क्यों नहीं बताता, क्योंकि वो बहुत सारे पैसे चार्ज करते हैं। तो आप यहाँ पे देखिएगा, ये कैबिन क्रू के इवेंट्स हैं। यहाँ पे मतलब ऑनलाइन अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होती आपको, आप डायरेक्ट वॉक इन में जा सकते हैं। अभी कैबिन क्रू के लिए इंटरव्यू चल रहे हैं, लेकिन they take a lot of money for the cabin crew, so that's why I don't recommend it. बात एक ही है। बाकी अगर कोई भी वैकेंसीज आती हैं यहाँ पर, वो अपडेट करते हैं इसी लिंक पर। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको सारी इन्फॉर्मेशन एयर that Spice Jet से रिलेटेड मिल जाएगी। ओके, इसके बाद आप बात करते हैं Vistara के बारे में बात करते हैं। जैसे ही आप Vistara की वेबसाइट पे क्लिक करेंगे करियर एट Vistara, तब आपको सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी। देखिए cabin crew, pilots, flight operation, scroll करते जाइए, ग्राउंड स्टाफ, ग्राउंड स्टाफ की भी अभी वैकेंसीज चल रही हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे जाके। कैबिन क्रू के लिए अप्लाई करना है तो ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और यहाँ पे देखिए जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास ऑप्शन आएगा, इसमें सारी डिटेल्स लिखी हुई हैं ऑलरेडी, क्या-क्या चाहिए उनको। इसके बाद इस पर क्लिक करेंगे आपको वेबसाइट पे डायरेक्ट कर देगा। इसके बाद आप इसको जूम करके हल्का सा क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे नया पेज खुल जाएगा और आप जैसे ही इंफॉर्मेशन फिल करते जाएंगे आपका आप फिल करके अप्लाई कर सकते हैं। ओके, इसके बाद बात आ जाती है Akasa. Akasa सबसे न्यू एयरलाइन है, ये भी हायरिंग कर रही है और इसके भी बढ़ने के काफ़ी चांसेस हैं। तो आप इसमें जाके भी same process, career at Akasa, apply जो भी बनना है, cabin in flight services, cabin crew के लिए वैकेंसीज, नीचे स्क्रॉल कीजिएगा और भी बहुत सारी वैकेंसीज हैं।
है ना। तो इसी टाइप से आप Akasa के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Akasa के बाद आ जाते हैं Qatar Airways, careers at Qatar Airways, इसमें भी सेम चीज़ लिखी हुई है जैसे आप लिखेंगे। अब देखिए आपको बहुत सारी वैकेंसीज आ गई हैं। अब अगर आप इंडिया में हैं अभी तो क्या करना है, आपको लोकेशन पे जाके इंडिया सर्च कर लेना है। तो अब इंडिया में देखो अहमदाबाद के लिए सेवन वैकेंसीज हैं, चेन्नई के लिए एक है और मुंबई के लिए एक है। तो अभी मैं अहमदाबाद क्लिक करके बताता हूँ, ग्राउंड स्टाफ के लिए वैकेंसीज हैं अभी यहाँ पे। जैसे आप क्लिक करेंगे सर्च के ऑप्शन पे जाइएगा, सर्च के ऑप्शन पे जैसे ही जाएंगे आपके पास काफ़ी सारी डिटेल्स आ जाएंगी वैकेंसीज़ की। ओके, तो इनमें से जो भी आपको लगता है आप उसको चूज़ कीजिएगा। इसमें भी सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लिखा हुआ है और यहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये डिफरेंट एयरलाइंस हैं। इसके बाद एक और एस लेबी और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन बी केयरफुल। अभी आपने जब अप्लाई कर दिया तब आपके पास ना, अगर आप गलत अप्लाई करते हैं तो आपके पास व्हाट्सएप पर मैसेज आता है या फिर कॉल आता है। वो आपसे बोलेंगे, दो तरीके के लोग होते हैं, एक होता है जो फ्रॉड होते हैं, टोटल फ्रॉड होते हैं, एक होता है जो सेमी फ्रॉड होते हैं। टोटल फ्रॉड और सेमी फ्रॉड में क्या डिफरेंस होता है? जो टोटल फ्रॉड होते हैं वो आपसे सबसे पहले फॉर्म फिल करने के पैसे मांगेंगे, हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये या फिर जो भी अमाउंट है। उसके बाद आपसे बोलेंगे आपको एविएशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, तो एविएशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। और एक होते हैं सेमी फ्रॉड। सेमी फ्रॉड मतलब वो बोलेंगे आपको हमारे यहाँ पे कोर्स करना होगा, आप, आप यहाँ पे विज़िट कर लीजिए, हमारी इंस्टीट्यूट है, हम आपको कोर्स करवाएंगे, उसके बाद सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाएंगे, उसके बाद आपकी जॉब लग सकती है। तो ये होते हैं सेमी फ्रॉड, ये जॉब की गारंटी देते हैं। कुछ इंस्टीट्यूट्स भी होते हैं वो प्रॉपर कोर्स करवाते हैं, मैं उनको नहीं बोल रहा हूँ, मैं उनको बोल रहा हूँ जो सिर्फ जॉब के बहाने से आपको बुलाते हैं। Okay, no certification, nothing is required. अब ज़रूरत किस चीज़ की होती है? ज़रूरत सिर्फ एक चीज़ की है, आपको बोलना आना चाहिए और इंग्लिश में, that's it. अगर आपको इंग्लिश में कम्युनिकेट करना आता है, अगर आपको इंग्लिश आती है, that is all, यही आपकी रिक्वायरमेंट है। अगर आप इंग्लिश में अच्छे से बातचीत कर पाते हैं, बोल पाते हैं, that's it, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और eligibility criteria, age as per the company, आप उसमें देखिएगा आपको दिख जाएगा। 27 इंडिगो में है, उसके अलावा Vistara में अलग है, Air India में अलग है, अलग-अलग जॉब्स का अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। आपको कहीं और जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और सबसे बड़ी रियलिटी मैं आपको बता देता हूँ गाइस, जो कि मैं रिवील करने वाला था, देखो, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, अगर आप एविएशन में करियर बनाना चाहते हैं और आप सोच रहे होंगे मेरी सैलरी बहुत ज़्यादा होने वाली है कि मैं बस एक बार लग जाऊंगा तो सब कुछ सेटलमेंट हो जाएगा, तो अगर आप ग्राउंड स्टाफ के लिए जाते हैं तो ग्राउंड स्टाफ की सैलरी बहुत कम होती है। स्टार्टिंग से ही वो आपको बहुत कम सैलरी देते हैं और स्टार्टिंग से कोई एयरपोर्ट मैनेजर नहीं बनता, बहुत बड़ी जॉब नहीं लगता। अगर आपको एक्सपीरियंस है प्रीवियस सेम लाइन में, तब आप जाके एयरपोर्ट मैनेजर या कुछ और बनेंगे। यहाँ से डायरेक्टली किसी को भी नहीं ले लेते, ठीक है। तो कई बहुत मिसगाइड करते हैं कई लोग, कई झूठी इन्फॉर्मेशन होती है, उन पर मत जाइएगा। सही बता रहा हूँ, इसकी सैलरी स्टार्ट होती है करीब सिक्सटीन सेवनटीन थाउजेंड से लेकर twenty two twenty four thousand, ये स्टार्टिंग सैलरी है। इसके साथ साथ इंक्रीमेंट बहुत स्लो होता है। इंक्रीमेंट ऐसा नहीं कि बस अचानक से हाइक मिल जाएगा। सिक्सटीन सेवनटीन थाउजेंड उन जगह पे मिलती है जहाँ पे छोटे एयरपोर्ट्स हैं, जहाँ पे आपको रहने का कॉस्ट जो है वो कम होगा, ठीक है। जैसे भोपाल हुआ, इंदौर हुआ, इन जगहों पर कम सैलरी मिलती है। अगर आप किसी बड़े एयरपोर्ट पे जाते हैं जैसे दिल्ली हुआ, मुंबई हुआ, बैंगलोर हुआ, तो यहाँ पे सैलरी कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है, twenty two twenty four thousand तक होती है स्टार्टिंग सैलरी। अब आपका प्रमोशन तो होता है, लेकिन प्रमोशन के हिसाब से सैलरी उतनी ज़्यादा नहीं बढ़ती है। अगर आप चाहेंगे first promotion within within eighteen months में हो जाता है, लेकिन सैलरी दो तीन हज़ार बढ़ेगी आपकी। सेवनटीन है तो ट्वेंटी होगी, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर है तो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट होगी। अगर आप लॉन्ग टर्म जॉब करना चाहते हैं, अगर आप एक्सपीरियंस लेकर कहीं और जाना चाहते हैं तो you are welcome. Cabin crew की सैलरी कंपेरेटिवली ज़्यादा होती है, उनको फ्लाइंग आवर्स के अलग से पैसे मिलते हैं, इसीलिए जब वो फ्लाई करते हैं उसका पैसा अलग से होता है। कैबिन क्रू की सैलरी डोमेस्टिक के लिए वेरी करती है, thirty five thousand to sixty seventy thousand तक जाती है और आगे प्रमोशन होता जाता है तो और ज़्यादा होती जाती है। ओके, बाकी इंटरनेशनल एयरलाइन के लिए कैबिन क्रू की सैलरी बहुत ज़्यादा होती है और इंटरनेशनल एयरलाइन के लिए इनफैक्ट ग्राउंड स्टाफ की सैलरी भी काफ़ी होती है। ओके, इसके अलावा मुझे और क्या बोलना है, बस यार सावधान रहो, सतर्क रहो, अप्लाई करो, जो होगा होने दो। ओके, और इस चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, जो पहली बार आए हैं, thank you so much for coming. And आप अपने लोगों को शेयर करो, उनको जागरूक करो, किसी के साथ फ्रॉड मत होने दो। नेक्स्ट वीडियो मेरी आने वाली है फ्रॉड पर, लाइव वीडियो। ओके, मतलब नेक्स्ट वीडियो कब आएगी पता नहीं, बट फ्रॉड पर बनाने वाला हूँ वीडियो, कैसे फ्रॉड करते हैं लोग। Okay, bye.